नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का HP Study Hub में। जैसे कि हमने शुरू की है Teaching Aptitude और एटीट्यूड की एमसीक्यू सीरीज़, जो कि आपके upcoming exam like BEd entrance, MEd entrance, TET, TGT सभी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाली है। इसके ऑलरेडी तीन लेक्चर हम डिस्कस कर चुके हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप उन लेक्चर को देख सकते हैं और साथ ही आप अपना जो स्कोर होता है क्विज़ का वो भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। तो इसके साथ ही अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी Subscribe कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। शुरू करेंगे हम आज का इस आज के लेक्चर को फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, while teaching the concept of a circle which one of the following would be the best way to do it. Like आप टीचर हैं, पूछा है कि एक वृत्त की अवधारणा को पढ़ाते समय निम्नलिखित में से कौन सा इसे करने का सबसे अच्छा तरीका है। मान लो कि आप क्लास में वृत्त या फिर सर्कल के बारे में पढ़ा रहे हैं, पूछा है कि आप कौन सा तरीका तरीके से बच्चों को पढ़ाना समझेंगे। सबसे पहले कि present a picture of circle, आप बच्चों के सामने एक वृत्त की जो आकृति को प्रदर्शित करेंगे। Option B present pictures of circles of various sizes, आप पिक्चर उनके साथ प्रेजेंट करेंगे जिसमें सर्कल का अलग अलग प्रकार के साइज़ की जो सर्कल्स होंगे उनको प्रेजेंट करेंगे आप। या फिर option C present pictures of the circle and ellipsis, ellipsis और सर्कल के आप जो पिक्चर को प्रेजेंट करेंगे। Option D present pictures of circle and polygons, या फिर आप सर्कल या पॉलीगन की पिक्चर प्रेजेंट करेंगे बच्चों के सामने। तो सिंपली बात है, आप टीचिंग एड लेके आए हैं बच्चों के सामने, ईजिली किस तरह से बच्चे समझें। तो आपने वृत्त के बारे में बताना है तो आपके पास जो इसका राइट आंसर रहना चाहिए option B present pictures of circle and various sizes. आप बच्चों के सामने एक सर्कल वृत्त की आकृति उनके समक्ष रखेंगे जो कि डिफरेंट साइज़ में, इसमें से छोटे भी हो सकते हैं बड़े भी हो सकते हैं, ताकि बच्चों को ईजिली समझ आ सके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, teaching would be more effective if the teacher, शिक्ष अध्यापन जो अध्यापन अधिक प्रभावी हो सकता है यदि शिक्षक इनमें से कुछ करें। Option A makes his intent purposeful, जो भी इंटेंट टीचर प्रस्तुत करे उसमें पर्पस कुछ ना कुछ होना चाहिए। या फिर option B is master of the subject, अपने जो विषय में उसकी मास्टरी होनी चाहिए। या फिर option C uses various instructional aids, जो डिफरेंट टाइप्स की जो इंस्ट्रक्शनल एड्स को बच्चों के समक्ष प्रस्तुत करे। या फिर option D declares his objectives in the beginning, अपने जो जितने भी ऑब्जेक्टिव है उनको बिगनिंग में ही बता दे। तो इनमें से आपसे पूछा है कि किस प्रकार से जो टीचिंग को हम इफेक्टिव बना सकते हैं एज अ टीचर। इसमें मैं राइट आंसर की अगर बात करूं तो सबसे जो राइट आंसर इसमें लगता है option C uses various instructional aids. आप अपनी अध्यापन प्रक्रिया को तभी इसमें इम्प्रूव कर सकते हैं अगर आप डिफरेंट जो इंस्ट्रक्शनल एड्स या फिर शिक्षण सामग्री को क्लासरूम में ले जाएं ताकि बच्चों को उन जो टीचिंग एड्स से ईज़िली समझ आ सके, तो तभी जो शिक्षण अच्छा हो सकता है या फिर प्रभावी हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, in a democratic country like India schools should concentrate on. Bharat जैसे लोकतांत्रिक देश देश में स्कूलों को ध्यान केंद्रित करना चाहिए। ऑप्शन है development of traits to face hurdle of daily life, जो विकास की जो डेली लाइफ में जिन सभी जो हर्डल्स होती है उनके बारे में, या फिर option B inculcation of values cherished by the community, जो कम्युनिटी से रिलेटेड वैल्यूज़ के बारे में। Option C preparation for academic excellence या फिर एकेडमिक एक्सेलेंस के लिए, या फिर option D development of traits of good citizenship. School का जो मेन काम इसमें रहना चाहिए कि डेमोक्रेटिक कंट्री लाइक इंडिया में जो डेवलप करना हमने बच्चों को ट्रेट ऑफ गुड सिटीजनशिप, ताकि हम एक अच्छे नागरिक उन बच्चों को बना सके या फिर एक नागरिक अच्छे नागरिक की भावना बच्चों में जगाई जा सके। वही मेन पर्पस होना चाहिए स्कूलों का डेमोक्रेटिक कंट्री लाइक इंडिया में। Next question, if some of the student in the class are found to be using intoxicants teacher should. मान लो कि आपके क्लास में कुछ एक बच्चे जहरीले जो या फिर नशीले पदार्थों का उपयोग कर कर रहे हैं, तो एज अ टीचर आपका उस समय आपको क्या करना चाहिए। मान लो आपके पास आप ऐसे स्टूडेंट को पकड़ते हैं जिसमें आप देखते हैं कि वो कोई नशीले पदार्थों का सेवन कर रहा है, तो उस समय आप टीचर हैं, आपका आप किस तरह से उस बच्चे को हैंडल करेंगे। Option A inform police, option B inform the headmaster, या फिर option C advise them properly, या फिर ऑप्शन डी पुनिश देम। आशा करता हूं कि आपने इसका राइट आंसर अपने हिसाब से चूज कर लिया होगा। इसका जो राइट आंसर रहेगा option C. Being a teacher always मैंने आपको कहा है TeachingAptitude और एटीट्यूड के क्वेश्चन को करते इसमें आपका जो अप्रोच एक पॉजिटिव होनी चाहिए और चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए। चाइल्ड सेंटर ऐसा ना हो कि आप बच्चे को, आपने बच्चे को एक नशीले पदार्थ का यूज़ करते हुए देख लिया, आप सीधे ही पुलिस को इन्फॉर्म कर रहे हैं या फिर कुछ इस तरह से उस बात को काफ़ी आगे पहुंचाया जा रहा है, क्योंकि इससे बच्चे पे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो सबसे राइट जो आंसर होगा इसका option C, advise them properly. आप उस बच्चे को अच्छे से गाइड करेंगे, जो नशीले पदार्थों के जो दुष्परिणाम है उनके बारे में बताएंगे कि ये जो पदार्थ हैं इस प्रकार के, ये सेहत के लिए या फिर आगामी ज़िंदगी के लिए काफ़ी हानिकारक हो सकते हैं। इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा option C, advise them properly. अच्छे तरीके से आप उसको समझाएंगे कि नेक्स्ट टाइम से इस तरह की जो हरकतें ना करें या फिर इन नशीले पदार्थों से दूर रहें।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास रहेगा, the mental development of the child most closely parallel and increase in. बच्चे का मानसिक विकास सबसे निकट से समानता में वृद्धि करता है। किस प्रकार से बच्चे का जो मानसिक विकास है समानता से पैरेलली इसमें इंक्रीज होता है। आपके ऑप्शन है his ability to get along with others, दूसरों के साथ घुलने मिलने की जो उसकी क्षमता होती है, या फिर option B his ability to prot from experiences, अनुभव से विरोध करने की जो उसकी क्षमता होती है, या फिर option C his stock of knowledge, उसके ज्ञान के भंडार से, या फिर option D his ability to memorise, उसके याद रखने की क्षमता से। किस प्रकार से बच्चे का जो मानसिक विकास होता है एकदम जो समानता से वृद्धि करता है। इसमें राइट आंसर की बात करूँ तो ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल सही रहेगा, his ability to prot from experiences, जो अनुभव से वह जो कुछ सीखता है या फिर उसका विरोध करता है उसी से उसके मानसिक विकास की जो समानता से वृद्धि होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which of the following is not a valuable feedback for a teacher. निम्न में से कौन सा शिक्षक के लिए मूल्यवान फीडबैक नहीं है। फीडबैक के बारे में पूछा है कि टीचर के लिए इसमें से कौन सी जो वैल्यूएबल फीडबैक का काम नहीं कर सकता है। ऑप्शन है पेरेंट्स, कलीग्स, लाइब्रेरियन या फिर स्टूडेंट्स। सिंपली अगर ए, बी और डी ऑप्शन को देखा जाए तो इसका इनका जो डायरेक्टली रिलेशन टीचर के साथ है काफ़ी हद तक वैल्यूएबल रहता है और ये डायरेक्ट ही फीडबैक प्रदान करता है एक टीचर को। इसमें मैं अगर ऑप्शन सी की बात करूँ तो इसमें ऑप्शन सी लाइब्रेरियन, लाइब्रेरियन को इसमें देखा जाए तो वैल्यूएबल फीडबैक का काम नहीं कर सकता ये टीचर के लिए, तो इसमें एग्जैक्ट जो राइट आंसर इसमें होगा ऑप्शन सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is true about modern evaluation system in secondary schools. माध्यमिक विद्यालय में आधुनिक मूल्यांकन प्रणाली के बारे में निम्न में से कौन सा सत्य है। जो एट प्रेजेंट टाइम में पूछा है कि जो सेकेंडरी स्कूल्स में है अपने इवेल्युएशन प्रोसेस के लिए कौन सी प्रणाली या फिर टेक्निक का यूज़ किया जाता है। Option A encourages rote learning, जो रूट लर्निंग हमारी होती है उसको एनकरेज करना, या फिर option B continuous evaluation system, जो सतत मूल्यांकन प्रक्रिया, या फिर option C product oriented evaluation, product से रिलेटेड इसमें जो इवैल्यूएशन होती है, या option D summative evaluation system या फिर सोमेटिव इवैल्यूएशन सिस्टम। इसमें जो राइट आंसर की अगर मैं बात करूं तो एट प्रेजेंट टाइम में हमने फॉलो किया है कंटिन्यूस इवैल्यूएशन सिस्टम, जिसको सी सी ई के नाम से भी जाना जाता है, कंटिन्यूस कंप्रीहेंसिव इवैल्यूएशन। इसमें की अगर बात की जाए तो एक प्रोसेस ऑफ असेसमेंट है जिसमें मैंडेटेड बाय the, इसमें हम जो बच्चे की जो असेसमेंट करेंगे पूरी साल, जिसको कि मैंडेट किया था right of right to education, जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम बना था 2009 में, उसमें से ही इस बात को इसकी जो बात आई थी कंटिन्यूस कंप्रीहेंसिव इवैल्यूएशन, ताकि हम बच्चे को पूरी साल असेस करते रहे, जिस इसी प्रकार उसको इवैल्यूएशन प्रोसेस में भी लाया जा सकता है। सो, आपके लिए क्वेश्चन, आपने इसका राइट आंसर comment बॉक्स में बताना है। जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम आर टी ई 2009 में तो ये एक्ट बन गया था। तो आपने बताना है कि ये लागू कब से हुआ था या फिर कब से ये शुरू स्कूलों में हो गया था। उस डेट का डेट या फिर ईयर का नाम आपने कमेंट बॉक्स में नीचे बताना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the majority of the teachers in your school want you to be the staff secretary, you are not very content, how will you react to the proposal. आपके स्कूल के अधिकांश शिक्षक चाहते हैं कि आप स्टाफ के सचिव बने, लेकिन आप उस बात से संतुष्ट नहीं हैं। आपके समक्ष जो प्रस्ताव रखा है, आप इस प्रस्ताव को लेकर किस प्रकार की प्रतिक्रिया रखेंगे? आपके ऑप्शन है tell them curtly that you won't take it, आप उनको डायरेक्ट कह देंगे कि uh, आप इस जो पोस्ट को नहीं ले सकते। Option B tell them that you are not be apt person, आप उनसे कहेंगे कि आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल या फिर योग्य उम्मीदवार नहीं है या फिर कैंडिडेट नहीं है। ऑप्शन सी इसमें रहेगा accept the challenge seeking their cooperation in the all matter, आप उस चैलेंज को एक्सेप्ट करेंगे जो आपके पास प्रपोजल रखा है, इसमें मिलजुल कर जो भी मैटर होंगे आप उनको सुलझाएंगे, सुलझाने की कोशिश करेंगे। या फिर option D suggest the name of the some somebody instead, आप किसी और का नाम उनके समक्ष सुजेस्ट करेंगे। इसमें राइट आंसर की अगर मैं बात करूं, Teaching Aptitude का जो क्वेश्चन है, इसमें आपका पॉजिटिव अप्रोच इसमें रहना चाहिए। आपके पास जो आपको प्रपोजल मिल रहा है, आपको इसमें अपॉर्चुनिस्टिक होना चाहिए, आपको अवसर इसमें ढूंढने हैं। अगर आपको इस प्रकार का जो अवसर मिल रहा है तो आप, आपको उसको टेक करना चाहिए, मीन्स की लेना चाहिए। तो इसमें option C accept the challenges, challenge seeking their cooperation in all matter, आप उस चैलेंज को एक्सेप्ट करेंगे और सभी मैटर में मतलब मिलजुल कर उस काम को करने की कोशिश करेंगे। ये आपका एक पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए एज अ टीचर। तो इस लेक्चर में हमने इन एट क्वेश्चन को डिस्कस किया। आशा करूंगा कि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहे होंगे ये क्वेश्चन, आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेंगे। और आपकी जो एक सोच होगी, एक एज अ टीचर आप ऑलवेज़ अपनी सोच पॉजिटिव चाइल्ड सेंटर्ड ही रखना, तभी आप इन क्वेश्चंस को सही से करेक्ट कर पाएंगे। तो अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो इसको अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आप हमें सुझाव दे सकते हैं comment बॉक्स में कि किस प्रकार के और क्वेश्चन को इसमें ऐड किया जाए या फिर किस पर, कोई कुछ और चीज़ें इसमें लाई जाए ताकि और इफ़ेक्टिव इस क्विज़ को किया जाए। सो, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखें। नमस्कार।